ये Time And Work का Part-5 है। इससे पहले Time And Work से हम चार पार्ट पढ़ चुके हैं। चारों पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। चारों पार्ट में हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना सीखा था और आज का वीडियो किस प्रश्नों के लिए है वो आपने थंबनेल में देख लिया होगा। ये पहला प्रश्न है, ए किसी काम को दस दिन में, बी उसी काम को पंद्रह दिन में करता है। दोनों ने मिलकर काम करना शुरू किया, परंतु ए चार दिन बाद कार्य छोड़कर चला गया, तो शेष कार्य बी कितने दिन में करेगा। हम जो एलसीएम मेथड का इस्तेमाल कर रहे थे उसी मेथड के जरिए ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और सबसे आसान तरीका हम इसका सीखेंगे। ए जो है वो दस दिन में काम पूरा करता है और बी पंद्रह दिन में काम पूरा करता है। इन दोनों का एलसीएम अगर हम लेंगे तो इन दोनों का एलसीएम आएगा तीस। तीस को पंद्रह से डिवाइड करेंगे तो दो आएगा, तीस को अगर दस से डिवाइड करेंगे तो तीन आएगा। अब बोला गया है कि दोनों ने मिलकर काम करना शुरू किया, परंतु ए चार दिन बाद काम छोड़कर चला गया। तो पहले के जो चार दिन है उसमें ए और बी दोनों ने मिलकर काम किया, तो ए प्लस बी का जो कार्य क्षमता है वो कितना होगा। और हमने पहले वीडियो में बताया है कि ये जो कार्य क्षमता है ए का वो एक दिन का है, ये जो है वो बी का एक दिन का है। तो दोनों का एक दिन का काम कितना होगा, three plus two equal to five जो है वो एक दिन का काम होगा। पहले चार दिन काम हुआ है तो चार गुना पाँच करेंगे तो बीस काम इन दोनों ने मिलके चार दिन में ख़त्म कर लिया है। हमारे पास टोटल वर्क कितना है, तीस जो है वो हमारे पास टोटल वर्क है। तो हमारे पास शेष काम कितना बचेगा, शेष काम हम यहाँ से निकाल सकते हैं। शेष काम होगा thirty minus twenty equal to ten, दस जो है वो शेष काम होगा। चार दिन बाद ए ने काम छोड़ दिया है, बचा कौन, बी। बी इस दस काम को पूरा करेगा। बी एक दिन में कितना काम करता है, तो दो काम करता है। अगर बी से कहा जाए कि आप ये दस काम कितने दिन में करोगे, तो बी दस काम कितने दिन में करेगा, पाँच दिन में करेगा। Ten divided by two. B अगर दो काम एक दिन में करता है तो दस काम कितने दिन में करेगा, दस divided by two equal to पाँच दिन में बी काम को पूरा कर लेगा, शेष काम को, इस दस काम को। अगर हमसे इसी प्रश्न में पूछा जाए कि टोटल कितने दिन में काम पूरा हुआ है, तो बी ने पाँच दिन काम किया है और ए प्लस बी दोनों ने मिलकर कितना दिन काम किया था, चार दिन। ए प्लस बी ने पहले चार दिन काम किया था, बाद में ए चला गया तो बी ने पाँच दिन और काम किया, तो नौ दिन में टोटल काम पूरा हुआ। तो ऐसे भी पूछा जा सकता है। अब हम बनाते हैं एक अगला टाइप का प्रश्न।
ये सेकंड प्रश्न है, ए एक कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है जबकि बी उसी काम को दस दिन में समाप्त कर सकता है। दोनों ने मिलकर दो दिन तक काम किया, उसके बाद बी ने काम छोड़ दिया, शेष कार्य ए ने पूरा किया, तो सारा काम कितने दिन में पूरा हुआ। यहाँ पर ए प्लस बी ने काम किया है, पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं ए प्लस बी ने कितने दिन काम किया है, दो दिन काम किया है। उसके बाद बी ने काम छोड़ दिया है, तो शेष काम को ए ने पूरा किया है। यहाँ पे सबसे पहले हम एलसीएम मेथड से दोनों ए प्लस बी का इफिशियंसी पता कर लेते हैं। ए पंद्रह दिन में काम किया है और बी जो है वो दस दिन में काम किया है। इन दोनों का एलसीएम होगा तीस। तीस को अगर हम दस से डिवाइड करें तो आएगा तीन, तीस को अगर हम पंद्रह से डिवाइड करें तो आएगा दो। यहाँ पे हमने इफिशियंसी पता कर लिया। अब बोला गया है कि ए प्लस बी दो दिन काम किया है, दोनों ने मिलकर दो दिन तक काम किया है, उसके बाद बी ने काम छोड़ दिया है। तो दो दिन तक काम किया है ए प्लस बी ने। ए प्लस बी का कार्य क्षमता कितना है एक दिन का, two plus three equal to five. ये ए प्लस बी का कार्य क्षमता है। ए प्लस बी का कार्य क्षमता पाँच है, मतलब वो पाँच काम एक दिन में करता है, तो दो दिन में कितना काम करेगा, वो दस काम करेगा। टोटल काम हमारे पास कितना है, तीस है। तो तीस अगर टोटल काम है, दस काम ए प्लस बी ने मिलके पाँच दिन में पूरा कर लिया है, तो हमारे पास कितना काम बचा है अभी, तो हमारे पास बीस काम बचा है। ये बीस काम बी चले जाने के बाद ए ने पूरा किया है। ए का एफिशिएंसी है दो, मतलब कि वो एक दिन में दो काम करता है। ए एक दिन में दो काम करता है, दो काम वो प्रत्येक दिन करता है, तो उसे काम कितना करना है, बीस काम करना है बी के चले जाने के बाद। तो बीस काम कितना दिन में करेगा, बीस को हम दो से डिवाइड करेंगे तो बीस काम वो दस दिन में पूरा कर लेगा। यहाँ पे बोला क्या गया है, सारा कार्य कितने दिन में पूरा हुआ है। पहले दो दिन काम किया है ए प्लस बी ने, उसके बाद बचा काम को ए ने दस दिन में पूरा किया है बी को जाने के बाद। तो टोटल काम कितने दिन में पूरा हुआ है, दस दिन प्लस दो दिन इक्वल टू बारह दिन में टोटल काम जो है हमारा पूरा हुआ है। तो ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं। अब हम बनाएंगे अगला प्रश्न। ये अलग टाइप का प्रश्न है। इस प्रश्न में दिया गया है कि ए किसी काम को दस दिन में तथा बी उसी काम को पंद्रह दिन में पूरा करता है। दोनों ने मिलकर काम करना शुरू किया, कुछ दिन बाद ए चला गया। यहाँ पे दिया नहीं गया है कि कितने दिन बाद ए ने काम छोड़ा है। कुछ दिन बाद ए चला गया। यदि पूरा काम नौ दिन में पूरा हुआ है तो ए कितने दिन बाद गया था।
पहले हम इसके कंसेप्ट को समझते हैं। ए प्लस बी ने काम करना शुरू किया था और काम टोटल नौ दिन में ख़त्म हुआ है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि ए चला गया कुछ दिन बाद, कितने दिन बाद ए गया नहीं पता। ए जाने के बाद काम किसने किया, लास्ट में काम भी बी ने किया। तो बी एक ऐसा पर्सन है जिसने लगातार नौ दिन तक काम किया है। वो ए के साथ मिलके भी काम कर रहा था और ए के जाने के बाद भी वो काम कर रहा था। तो बी जो है वो लगातार नौ दिन तक काम करता है। तो हम पहले इसका एलसीएम मेथड से इन दोनों का इफिशियंसी निकाल लेते हैं। ए जो है दस दिन में और बी पंद्रह दिन में काम करता है। इन दोनों का एलसीएम होगा तीस। तीस को पंद्रह से डिवाइड करेंगे तो आएगा दो, तीस को दस से डिवाइड करेंगे तो आएगा तीन। यहाँ पे ए का और बी का इफिशियंसी हमें पता चल चुका है कि वो एक दिन में कितना काम पूरा कर लेते हैं। हम पहले निकाल लेते हैं कि बी ने टोटल कितना काम किया है। बी दो काम करता है एक दिन में, तो नौ दिन अगर वो काम करेगा तो कितना काम होगा, अट्ठारह काम बी ने पूरा किया है अकेले, क्योंकि बी लगातार नौ दिन तक काम करता रहा है। उसके बाद टोटल वर्क हमारे पास तीस है, जिसमें कि अट्ठारह काम पूरा हो चुका है जो कि बी ने किया है। तो हमारे पास कितना काम शेष बचेगा, हमारे पास बचेगा बारह काम शेष। बारह काम शेष जो बचा है इसे किसने किया था, इसे ए प्लस बी ने मिलके किया था। हमने ये मालूम कर लिया कि नौ दिन में बी लगातार काम करके अठारह काम को पूरा किया है और शेष काम हमारे पास कितना बचा है, तीस माइनस अठारह बारह। हमने यहाँ से और यहाँ से दोनों जगह से बी ने कितना काम किया वो हमने मालूम कर लिया है। शेष काम जो है वो सिर्फ ए ने पूरा किया था, मतलब बारह काम ए ने पूरा किया था, बाकी का सारा काम अठारह काम ये बी ने पूरा किया था। तो हम यहाँ से पता कर सकते हैं कि इस बारह काम को करने के लिए ए ने कितना समय लिया था। ए का इफिशियंसी कितना है, तीन है। वो तीन काम करता है एक दिन में, तो वो बारह काम कितने दिन में करेगा, बारह डिवाइडेड बाई थ्री, मतलब कि वो चार दिन में काम को पूरा किया था। चार दिन में उसने बारह काम को पूरा किया था। इसका मतलब चार दिन बाद ही उसने काम छोड़ा, उसके बाद बी अकेले सारा काम को पूरा किया। तो ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं, ऐसे प्रश्नों को आप इस तरह सॉल्व कर सकते हैं। इस प्रश्न में दिया गया है कि ए किसी काम को दस दिन में, बी उसी काम को पंद्रह दिन में तथा सी उसी काम को तीस दिन में समाप्त करता है। यहाँ पे तीन लोग हैं, तीनों ने मिलकर कार्य करना शुरू किया। तीन दिन बाद ए काम छोड़कर चला गया, तीन दिन बाद बी भी चला गया, तो शेष काम सी कितने दिन में पूरा किया। यहाँ पे A plus B plus C है। इन लोगों ने काम करना शुरू किया, यहाँ पे दिया गया है तीनों ने मिलकर कार्य करना शुरू किया, तीन दिन बाद एक काम छोड़कर चला गया। तो पहले के तीन दिन इन तीनों ने मिलकर काम किया, तो इन तीनों ने तीन दिन काम किया, हमने यहाँ पे ऐसे लिख लिया। उसके बाद ए जब चला गया तो हमारे पास बचा कौन कौन, बी प्लस सी। इस बी प्लस सी ने कितने दिन काम किया, यहाँ पे दिया गया है कि तीन दिन बाद बी भी चला गया, तो तीन दिन बाद बी गया, तो इस बी प्लस सी ने तीन दिन काम किया। ये यहाँ से हमें पता चल जाता है। बी के जाने के बाद हमें बताना है कि सी ने जो शेष काम किया वो कितने दिन में पूरा किया। तो हम सबसे पहले एलसीएम मेथड से इसका एफिशिएंसी पता कर लेते हैं। ये दस दिन में, बी जो है वो पंद्रह दिन में और सी जो है वो तीस दिन में काम को पूरा करता है। इन तीनों का एलसीएम होगा तीस, तीस को तीस से डिवाइड करेंगे आएगा वन, तीस को पंद्रह से डिवाइड करेंगे आएगा दो, तीस को दस से डिवाइड करेंगे तो आएगा तीन। ये है इन तीनों का इफिशियंसी। अब हम यहाँ से पता कर सकते हैं कि किसने कितना काम किया है। तीन दिन तक A plus B plus C ने काम किया है, तो A plus B plus C तीनों का एफिशिएंसी कितना है, तीन प्लस दो प्लस वन, तो तीन दो पाँच एक छः, छः काम वो एक दिन में करता है, तो तीन दिन में कितना काम करेगा, अट्ठारह काम। ये हमने मालूम कर लिया। बी प्लस सी ने कितने दिन काम किया है, तीन दिन काम किया है, तो बी प्लस सी का एफिशिएंसी कितना होगा, टू प्लस वन मतलब थ्री। तो इस तीन दिन बी प्लस सी ने काम किया है, मतलब तीन थ्री का नौ, नौ काम पूरा किया है। तो इन दोनों ने मिलकर कितना काम किया, अट्ठारह प्लस नौ इक्वल टू ट्वेंटी सेवन काम को पूरा किया है इन दोनों ने मिलकर। तीन दिन तक A plus B plus C ने काम किया, उसके तीन दिन बाद ए चला गया तो बी प्लस सी ने काम किया, उसके तीन दिन बाद बी चला गया तो सिर्फ सी ने कितना दिन काम किया ये हमें बताना है। तो सत्ताईस काम हमारा हो चुका है जो कि इन दोनों ने मिलकर पूरा कर लिया है। हमारे पास काम कितना बचा है, टोटल काम तीस है और सत्ताईस काम हो चुका है, तो तीन काम हमारे पास बचा है। इस शेष काम को सी कितने दिन में करेगा यही हमें बताना है। तो सी एक दिन में कितना काम करता है, यहाँ पे हमने पता किया था एक दिन में एक काम करता है, तो तीन काम करने के लिए उसे कितने दिन लगेंगे, तो तीन काम करने के लिए उसे तीन दिन लगेंगे। तीन divided by one equal to three day. तो तीन दिन में सी ने लास्ट जो काम बचा था उसे पूरा किया है। तो ऐसे प्रश्न भी पूछे जाते हैं। ऐसे प्रश्नों को हम इस एलसीएम मेथड से आसानी से बना सकते हैं, बस आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से समझना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट अगर आपको अच्छे से समझ में आता है तो आप आसानी से क्वेश्चन को बना सकते हैं। आज के वीडियो में हमने काम छोड़कर चले जाने वाले प्रश्नों को सॉल्व किया। अगले वीडियो में हम इससे थोड़ा हाई लेवल के प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे।